पिछले दिनों बॉल बॉड स्टार्स एक तंबाकू एड में नजर आये थे जिसके बाद खुब बवाल मचा था वहीं बॉल बॉड के साथ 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 के सितारों को भी पान मसाले के एड ओफर हुए जिन्होंने इस एड को करने से इंकार कर दिया वहीं अब खबर आ रही है कि अलू अरजुन को एक शराब की कमपनी ने उन्हें एक विग्यापन करने का ओफर किया जिसे आक्टर ने ठुकरा दिया इस बात की जानकारी मनुबाला विजेवालन ने ट्विट कर दी है उन्होंने अपने ट्विट में लखा है कि अलू अरजुन ने 10 करोर की डील का ओफर सुनते ही ठुकरा दिया है इसी के साथ बताया कि अलू अरजुन को पान मसाला और शराप के ब्रैंड के आड करने में कोई दिलचस्पी नहीं है वो इन सब के आड बिलकुल भी करना पसंद नहीं करते हैं और ना ही अपने फैंस को किसी बतरा का कोई गलत संदेश देना चाहते हैं इसी के साथ बताया कि उन्हें लगबख 10 करो रुपए इस आड को करने के लिए ओफर हुए थे लेकिन उन्होंने मना कर दिया इस खबर के बाद से अलू अरजुन के फैंस उनकी तारीफ करते हुए नहीं धग रहे हैं और उन पर खुब प्यार बरसा रहे हैं आपको बता दे कि अलू अरजुन का अर्मशियल एडास्मेंट के लिए लगबख 7.5 करो चार्ज करते हैं और वो रैडबस के ब्रैंड अमेजडर हैं लेकिन वो कोई भी पानमसाला और शराप के ब्रैंड को प्रमूट नहीं करना चाहते हैं अलू अरजुन को आइकन स्टार भी कहा जाता है अलू अरजुन की पॉपलारिटी लगतार बर्टी जा रही है और वो पुश्पा के बाद एक बड़े अक्टर बन कर उबरे हैं और अब उन्होंने फैंस का भी दिल जीत लिया है दोस्तों आपको अलू अरजुन का ये फैसला कैसा लगा हमें कॉमेंट्स में जरूर बताएं साथ ही ऐसी और भी वीडियोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को पैस करना बिल्कुल भी न भूले